इसको बत्तमीजी के भाशा में ही मैं जवाब दूँगा यही नहीं अभी और सुनिए यह वह गद्दार पारटी का प्रवक्ता है जिस गद्दार पारटी ने कारगील के शहीदों के ताबूतों में भी भ्रष्टाचार किया है इननों ने आम आदमी के पैसे यूटियाए में चबा गये ये लोग दबा गये खा गये ऐसी भेशरम और गदार और बहिमान पारिटी भाजप यह प्रवक्ता है हिय उस गद्दार पार्टी के लोग जो प्रदान मंत्री दिशके पीम केर्श का इसाब नहीं देंगे आपने लोगों का पैसा लिया है क्यों डरते हो आप कि क्यों नहीं जाती है वहां पर अले बाब रे ये तो दोती को रहा है दोस्तों सपा पार्टी को छोड़ कर बीजेपी पार्टी के बने प्रोक्ता गौरु भाटिया को बत्तमीज प्रोक्ता बताते कांग्रेस पार्टी के प्रोक्ता अतुर लोड़े का यह वीडियो अब सोसल मीडिया में खूब वाइरल हो रहा है वीडियो आज तक के चैनल का है जिसको अंजनाव का स्यब पोस्ट कर रही है वीडियो में कांग्रेस पार्टी के प्रोक्ता और बीजेपी पार्टी के प्रोक्ता मौजूद हैं इस वीडियो में भरष्टा चार पर डिबेट हो रही थी जिसमें कांग्रेस पार्टी के प्रो गौरो भाटिया को यह बताया कि जब NCP के नेता आजीत बवार NCP में सामिल थे तब उनके उपर भरस्टाचार के बड़े बड़े आरोप लगाया करते थे वो भी सोयम प्रथान मंत्री मोधी जी ने भी आरोप लगाया था लेकिन जैसे ही उन्होंने बीजेपी जोइन किया उनके सारे आरोप धुल गए मानों वासिंग मसीन में डाल कर उनको धोकर बाहर निकाल लिया गया हो अतो लोड़े ने बीजेपी पार्टी के प्रोक्ता गौरो भाटिया को बत्तमीज प्रोक्ता भी का जिसको वहाँ पर मौजूद अन्य पार्टी के प्रोक्ता ने भी सु दोस्तों यह वीडियो जैसे ही सोसल मीडिया पर वारल हुआ तमाम सोसल मीडिया यूजर्स गवरोभाटिया को जम कर ट्रोल कर रहे हैं आप दोस्तों गवरोभाटिया के इस प्रकार बेज़त होने पर क्या कहना चाहेंगे हमें अपनी रा कमेंट बाक्ष में कमेंट करके जरूर साधा करें चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन प्रेस करें जिससे ऐसी ही वीडियो आप तक पहुंचा है जासके